हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे विनाग बटीक में स्वागत है आज हम एक टोप बनाएंगे उसके लिए हम यहाँ पर जो लेंगे तो हम यहाँ पर 12 इंच की दो लेंगे और उसकी चुडाई जो हम लेंगे हमारे पास जो चेस्ट का साइज है वो 32 इंच है तो यहाँ पर हम 18 तीन इंची चुडाई में हम 29 इंच की चुडाई में हमने दो पीस काटे हैं 12 इंच की लंबाई है तो यहाँ पर दो पीस हमने इसके काटे है और बचे हुए पार्ट में से हमने यह दो पीस और काटे है जहाँ पर जो इसकी चुडाई है वो 36 इंच है और लंबाई में यह 11 इंच है, ऐसे जो इसकी चुड़ाई है 36 इंच और लंबाई में जैसे करके 11 इंच है, जो दो पीस में इसमें से ये काटे हैं, अब जो हमने 12 इंच लंबाई का और 18 इंच चुड़ाई का पीस काटा था इस पे हम अपने जो भी हमारा मेजरमेंट होगा उसके ड्राफ्टिं सेड में हम फुल शोल्डर का नाप लेंगे, जो मेरे पास 15 इंच है तो उसका मैंने आदा लिया है 35 इंच है, तो 35 इंच पे नियर्षान लगाया है, और यहां से हम एक इंच इंच डाउन लेंगे, और जहां से जो हमने चुड़ाई रखी गले की वो हम 3 इंच रखेंगे, 3 इंच रखने के बाद, जहां से हमने एक इंच डाउन कर रहा है, इसके नीचे से जहां से हम 7 इंच आर्मोल के लिए लेंगे, तो जहां से हम आर्मोल के लेके जहां पे इसकी शेप दे देंगे, जो हमारी चुड़ाई 3 इंच है, वहां से हम बैग गले के लिए 1 इंच की क उसमें हम यहां से 6.5-6 इंच का निशान लगाएंगे जो हमारा फ्रॉंट नेक होगा और 4 इंच पे हम गुलाई देते हुए और 2 इंच की नीचे हम V की शेप देंगे अब जो हमने इचान लगा गा इचानों पर पर करने और घुट के साथ जोडेंगे बाजो की कटिंग करने के लिए जहां पर मैंने सतरा इंच की दू लैंठ निकार ले रखी है इसको मैंने 4-4 kyards बाजूं लाएं प Warum नसे बिसे कट देगे करेंगे वह सिरुन हरते हो ती यहां से हम आपने इंच्छेञ दुनर की तरफ करते हुँ की पूरन Jug这样 करण भूंधी जैसी मैंने मेसान में आपको मेंशेमेंडें वताऊ है इसे साव से मैं सारे में करे एंक बाजुछ और यहां पर मैंने नेक भी अपना क्यूजिंग पेपर के साथ, फ्रंट नेकी हमने यहां पर बना लिया है, यह नेक बनने के बाद, अब जो हमारे पास इसके नीचे लगाने के लिए पार्ट है, वो लेंगे, तो जो हमने 2 लेंथ काटी थी, 11 इंच की, तो यह हमारे पास व छूनट डालेंगे, जया मैंने यहां पर ब् inimपार पर चूनट डालेंगे, ऐसधे जैसे हमने यहां यह बाज़ीग पार्ट पर डाली है, सेम ऐसधे agreeा, मैं फ्रंट पे चूनट ऐसफे भी डाल लूवेगे, नीचे से इसमें चूनट डालने के बाद, मैंने इसके शोल्ड कर लिए जैसे हमारा टॉप मैंने यहां पर स्टिच कर लिया भी साइडे हमने इसकी नहीं जोड़ी अब हम इसके बैक नेक पे यहां पर कटका निशान लगाएंगे जहां पर सेंटर में कटका निशान लगाएंगे और यहां पर हमने 4 इंच चुड़ाई में एक स्टिप काटी थी जिसकी लंबाई थी 60 इंच तो मैंने उसको ऐसे इसकी इस तरीके से टाई की तरह बनाया इसको सेंटर में से इसको इतना छोड़ते हुए यहां से हमने पहले जहां पर सारा स्टिच करने के बाद इसको हमने सीधा कर रहें सीधा करने के बाद इतने में हमने से सीधा कर दिया निकालके तो अब हम इसके ओपर इसको स्टिच करेंगे यहां पर हम इसका भी सेंटर ले लेंगे सेंटर लेने के बाद यहां से हम इसको ऐसे रखते हुए एक साइड से यहां से ऐसे उठाकर एक साइड से इसको ते इसमिस के ओपने रखते हुए फोड कर लेंगे जैसे यह विक का एक पीछे से चेप देते है ऐसे जिसके ओपर एककर बंड़े यहां तक पर रखते हुए ज़ोडैंगे इस स्ट्रिप को दोने से जोड़ लेंगे, यह हमारी टाई की तरह बंड कर तियार हुआ है, और फ्रन्ट नेक हमने तियार कर रख़ता है, बैक नेक पे हमने कोई भी स्ट्रिप नहीं जोड़ी थी, अब हम इसकी बाजू जोड़ेंगे, बाजू के लिए यहां पर 15 इंच हम नेलस्टिक लूगी और यहां पर 12 इंच लंबाई जहां पर आएगी वहां पर उसको ऐसे रखते हुए स्टीच कर लोगी सारे में ऐसे रखते हुए स्टीच कर लोगी ऐसे जे दोन्य बाजुँल पर मैंने लगा लिया है आप यहां से इसको फूल्ड करेंगे और सारी स्टिचिंग दे देंगे जहां पर हम सारी स्टिचिंग दे रेंगे और यह तियार होके मैं फिर आपको दिखाते हूं यहां पर सारा स्टिच करने के पहाद ऐसे हमारा बन कर तियार हुए है यह हमारी इसकी बाजू बनी है और ऐसे इसका नेक बन कर तियार हुए है नीचे ऐसे हम इसमें चुन डाली है और ऐसे इसको बान देंगे यहां पर हम ऐसे थी हमारी टाई बन कर तियार हुए है और यह स